आपका सबसे बिगेस्ट या प्राउडेस्ट अचीवमेंट जो आप आज तक आपने अचीव किया है वो आपके हिसाब से क्या है?
जब मैंने बुर्ज खलीफा में फ़्लैट ख़रीदा था तो वही शायद एक one of the best achievement जो आज तक अपने वन ऑफ द अचीवमेंट्स में मानता हूँ।
अगर किसी को मतलब मेरे हिसाब से रियल एस्टेट में जाना है कि ये चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए, अगर आपको रियल एस्टेट से अर्न करना है तो वो क्या बातें हो सकती है? मतलब बहुत से आजकल फेमस हुआ है कि है ना, आप घर खरीदो मत, आप घर रेंट कर लो, इसके ऊपर आपका ओपिनियन क्या है?
देखो, मेरा ओपिनियन ऐसा मानना है कि रेंट अहमदाबाद के पास में ही एक धोलेरा शहर डेवलप हो रहा है, Dholera Smart City, और उसका प्रोजेक्शन ऐसा है कि वो अगले तीस साल में बन के रेडी होगा। उसका साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो वो मुंबई से थोड़ा बड़ा है साइज़ में, अहमदाबाद से दो गुना साइज़ है, सिंगापुर कंट्री जो है उससे भी बड़ा है। तो एक फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट है जो अभी ऑन गोइंग है, बस उसका डेवलपमेंट वहाँ पे चल रहा है। तो वहाँ पे रोड बन रहे हैं, रास्ते बन रहे हैं, एयरपोर्ट बन रहा है, हाईवेज़ बन रहे हैं, कंपनियाँ आ रही हैं, कुछ समय में और भी कंपनियाँ आ जाएंगी, और ऐसे करते करते अगले बीस तीस साल के अंदर में वो शहर बस जाएगा। मेरा को वहाँ पे एंट्री करने के लिए तीस साल बाद नहीं जाना है, क्योंकि वहाँ पे तब तो फिर से वो अहमदाबाद वाले रेट बढ़ जाएंगे वहाँ पे। तो मैंने बहुत ही जल्दी एंट्री कर ली वहाँ पे, और एंट्री करके कुछ दो तीन सालों में मैंने वहाँ पे अच्छा ग्रो कर लिया। पिछले तीन सालों में धोलेरा ने अलग अलग जगहों पे अलग अलग रिटर्न्स दिए हैं। कुछ एरिया में डबल ट्रिपल भी हुआ है, कुछ एरिया में सात आठ गुना भी हुआ है, वो डिपेंड करता है एरिया टू एरिया। तो हम
हम्म, आपका क्या था? अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हो या फिर डिजिटली buisness करना चाहते हो या फिर इन दोनों फील्ड को ऑलरेडी कर रहे हो तो हमारा पॉडकास्ट digital buisness creator आपके लिए ही है। Because यहाँ हम कंटेंट क्रिएशन के बारे में बात करते हैं कि कैसे आप अच्छे कंटेंट क्रिएट कर सकते हो और दूसरी तरफ कैसे आप डिजिटली अच्छा buisness क्रिएट कर सकते हो या फिर इन दोनों का यूज़ करके कैसे अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हो। इन्हीं चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं इस पॉडकास्ट में। सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर आप इन दोनों में से किसी भी फील्ड में इंटरेस्ट रखते हो तो। सो ये दोस्तों, welcome back to DBC podcast. आज हमारे साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसान है जिनका नाम है अक्षय कुमार जी। उनकी काफ़ी लाइफ स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सो स्टार्ट करते हैं। So Akshay ji, welcome to DBC podcast. Uh, मेरा हमेशा से एक क्वेश्चन, कॉमन क्वेश्चन रहता है जो भी हमारे गेस्ट आते हैं उनसे पूछता हूँ कि आप, आपका सबसे बिगेस्ट या प्राउडेस्ट अचीवमेंट जो आप आज तक आपने अचीव किया है वो आपके हिसाब से क्या है?
पहले तो मैं आपको thank you करना चाहूँगा, आपने मुझे यहाँ इनवाइट किया।
Welcome.
और बिगेस्ट अचीवमेंट और प्राउडेस्ट अचीवमेंट के बारे में अगर बात करें तो जब मैंने बुर्ज खलीफा में फ़्लैट ख़रीदा था तो वही शायद एक one of the best achievement जो आज तक मैं, मैं अपने वन ऑफ द अचीवमेंट्स में मानता हूँ। तो बुर्ज खलीफा में फ़्लैट लेना मेरे लिए एक बहुत बड़ा प्राउड मोमेंट था। मतलब जो उसके लिए मेहनत लगी, जो उसके लिए एफर्ट्स लगे, और जिस तरीके से हम लोगों ने पिछले कुछ सालों में काम किया और ये चीज़ें अचीव करी, तो one of the best achievement मैं इसको बताऊंगा।
तो ये आपका इसमें मतलब ऐसा हमेशा से ऐसा सपना था कि यार बुर्ज खलीफा में अपना होगा, बहुत टाइम से आप ये ऐसा ड्रीम करते थे कि ऐसी फ्लो फ्लो मतलब आगे आगे ले लिया आपका?
सो, ऐसा देखो, एक नॉर्मल इंसान इतना चीज़ें सोच नहीं पाता है कि मतलब कि बुर्ज खलीफा में ही फ्लैट लेना है करके। हाँ पर जब मैं दुबई गया, फर्स्ट टाइम दुबई घूमने गया, तो वो फर्स्ट टाइम दुबई घूमने में ही मैं उसकी डील करके आ गया।
एग्जैक्टली, हाँ वही स्पेसिफिकली हाँ। हम्म।
मतलब सोचो कि ये वो फ्लो एक था ऐसा, वो फ्लो में ही चीज़ें हो गई।
अच्छा। ओके। तो ये इतना अच्छा फ्लो आया कैसे? सबको यही फ्लो चाहिए एक्चुअली ज़िंदगी में कि हाँ यार मन कर रहा है तो बुर्ज खलीफा में एक फ्लैट ले लिया जाए। तो वो फ्लो आने किसी की बैक स्टोरी क्या है, मतलब कहाँ से आपने स्टार्ट किया?
सो ये कंटिन्यूस मेहनत है, बहुत टाइम से हम लोग कुछ ना कुछ आ, काम कर रहे हैं। पिछले बारह पंद्रह साल की एक जर्नी है जहाँ पे हम लोग कुछ ना कुछ buisness में इन्वॉल्व हैं और जो रिजल्ट्स हैं वो लास्ट थ्री इयर्स में आए हैं, पर जो उसके पीछे जो पूरी स्टोरी है वो बारह पंद्रह साल से चली आ रही स्टोरी है।
हम्म, उसमें आप आप एलैबोरेट थोड़ा कर पाओगे, स्टार्ट कैसे किया था आपने?
सो स्टार्टिंग में मैं स्कूल कॉलेज में मैं जब था तो हमारे जो कॉलेज के जो ब्राइट स्टूडेंट्स होते थे उनको मैं फॉरेन से प्रोजेक्ट्स ला के देता था, उनसे मैं काम करवाता था और मतलब अच्छे मार्जिन्स तब हम मुझे मिल जाया करते थे। क्योंकि
कैसे प्रो-, प्रोजेक्ट मतलब कैसा रहता था?
जैसे अब यूएस, यूके और मतलब जो फॉरेन कंट्रीज़ है वहाँ पे उनके कॉलेज के प्रोजेक्ट्स, उनके असाइनमेंट्स और बहुत सारे ऐसे काम रहते हैं।
अच्छा, जो उनको प्रोजेक्ट मिलते थे। ओके।
हाँ, तो उनको हम लोग हेल्प करते थे, उनको गाइड करते थे और मतलब वो अगर वो चीज़ वहाँ पे कराएंगे तो उसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा आता है, तो वो लोग उसको आउटसोर्स कर देते हैं इंडिया में और एशियन कंट्रीज़ में।
हम्म।
तो वो प्रोजेक्ट्स को लेके हम लोग काम करते थे। इस तरीके से चीज़ों की शुरुआत हुई थी और धीरे धीरे अलग अलग buisness में इन्वॉल्व हुए। फिर उसके बाद हमारा कैब का buisness था, कैब नया नया मार्केट में आया था, ओला उबर ये सब आए थे, तो स्टार्ट हुआ था।
स्टार्ट हुआ था जब। हम्म।
तब मैंने मल्टीपल कैब्स परचेज़ की थी और वहाँ पे, और तब इंसेंटिव्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे हुआ करते थे उस टाइम पे, तो फिर वो किया था।
राइट, एग्जैक्टली, हम्म।
फिर एक ट्रांसपोर्ट का buisness स्टार्ट किया था। Then up and down देख के सारी चीज़ों में, पर जो एक्सपीरियंस जो इकट्ठा हुआ था वो लास्ट कुछ सालों से मैं रियल एस्टेट के अंदर इन्वॉल्व हूँ बहुत एक्टिवली, और हमने रियल एस्टेट के अंदर में बहुत सारी मतलब अचीवमेंट्स हासिल किए हैं, बहुत सारा एक अच्छा एम्पायर खड़ा किया है। तो मैं जो बोल रहा हूँ कि ये तीन साल की जो मेहनत है, जो पिछले तीन साल जो दिख रही है, जो रिजल्ट्स दिख रहे हैं, पर एक्चुअल में जो मेहनत बारह पंद्रह साल की है, रिजल्ट्स जो जैसे बुर्ज खलीफा इतना बड़ा इतना ऊंचा बिल्डिंग हमें दिखता है, पर उसकी जो नींव जो है वो उतनी ही गहरी, उतनी ही मतलब काफ़ी गहरे गहराई तक है। तो सेम चीज़ हमें रिजल्ट्स जो बाहर दिखते हैं, दिखता है कि भाई बहुत अच्छा मतलब अर्न कर रहे हैं, बहुत अच्छा ग्रो कर रहे हैं, पर उसके पीछे की जो मेहनत और उसके पीछे के जो स्ट्रगल और जो वो नींव है, वही चीज़ एक्चुअली काम आती है।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। हम्म। राइट, एग्जैक्टली। और इसीलिए आप, मैं आपसे स्टोरी आपकी बार बार बैकग्राउंड पे लेके जा रहा हूँ आपको, और वापस से मैं चाहूँगा थोड़ा और बैकग्राउंड पे जाए। बताओ क्यों? क्योंकि ना लोगों को कई बार है ना वो ऊपर की चीज़ बहुत दिख के आती है कि यार बुर्ज खलीफा में घर ले लिया, वो बहुत अट्रैक्ट करता है, और लोगों ने वही फिर शॉर्टकट ढूंढने लगते हैं कि यार मैं भी कैसे वो खरीद सकता हूँ। मैं जानबूझ के ना आपसे बार बार आपकी स्टोरी भी पूछ रहा हूँ ताकि मैं आप बताओ और उसको और डिटेल में कि यार इधर इधर मैंने फेलियर फेस किया, या फिर मुझे इतना इतना मैंने एक्सपीरियंस गेन किया, इतने सालों का एक्सपीरियंस गेन किया, ये ये अलग अलग बिजनेसेस करके, उसके बाद जाके आप लास्ट थ्री, जैसे कि आपने बताया कि लास्ट थ्री साल में ही, तीन साल में ही आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलना स्टार्ट हुए। तो वो तीन साल पे आने से पहले मैं अगेन और पूछना चाहूँगा, जैसे कि कैब वाला buisness आपने किया, और, और क्या buisness आपने किया, या फिर वहाँ पे भी और क्या-क्या आपने डिफिकल्टीज और चैलेंजेस फेस किए जो ज़्यादातर लोग फेस करते हैं?
सो, सबसे जो बड़ी चीज़ है वो एक्सपीरियंस की एक दिक्कत आती है। जब कोई भी, जैसे कोई भी स्टार्टअप करता है, कोई नया buisness में एंटर होता है, तो जो मेन जो इशू आता है वो एक्सपीरियंस की आती है। और अगर आपका फैमिली बैकग्राउंड buisness का नहीं है तो तो बहुत ज़्यादा चैलेंज आते हैं। तो आपको एक अच्छा मेंटर आपके पास होना बहुत ज़रूरी है जो आपको गाइड करे, नहीं तो फिर आपके डिसीजन शायद मतलब हो सकता है कि आप अपने एक्सपीरियंस से डिसीजन ले लो और आपके पास buisness का एक्सपीरियंस है नहीं, तो उससे काफ़ी बार प्रॉब्लम्स भी आती हैं और फाइनेंशियल ट्रबल्स भी फेस करने पड़ जाते हैं। तो बेटर है कि एक अच्छा मेंटर किसी को, किसी की आप राय लेके या फिर किसी के साथ जुड़ के उनसे अच्छी राय लेके और आगे आप बढ़ सकते हैं। उससे क्या किसी और का एक्सपीरियंस यूज़ करना वो ज़्यादा अच्छा रहता है कंपेरेटिवली खुद उसको एक्सपीरियंस करके और टाइम लेके। तो मेरा ये मानना है कि एक अच्छा मेंटर आपका होना चाहिए।
एग्जैक्टली,
ज़रूरी नहीं है कि वो मतलब मतलब आपके आसपास ही हो, आप ऑनलाइन भी मेंटर काफ़ी सारे लोग जो गाइड करते हैं काफ़ी, हाँ, तो वहाँ से भी सीखा जाता।
उनसे भी सीख सकते हैं।
और एक्सपीरियंस जिसके पास नहीं है तो जो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन जो मुझे अभी तक लगा है वो बुक्स है।
आपकी बात से मैं एकदम ज़्यादा सहमत और रिलेट कर पा रहा हूँ, क्योंकि मुझे भी ना लाइफ में अमीर बनना था, कुछ करना था, तो मुझे समझ में आ रहा था कैसे करना है। तो मैंने एक चीज़ सीखा था, वैसे तो ज़िंदगी में कोई शॉर्टकट नहीं होता, बट अगर कोई शॉर्टकट है तो वो ये है कि आप जो भी चीज़ अचीव करना चाहते हो वो उस इंसान से मिलो जिसने ऑलरेडी वो अचीव कर चुका है, जो आपसे दस साल आगे है, उससे आप सीखने लग जाओ, मेंटरशिप ले लो और उनसे सीखो, वो आपको लाइफ का शॉर्टकट बता देगा काइंड ऑफ। तो ये चीज़ मैंने भी सीखा था, बट अगेन प्रॉब्लम ये आती है कि वो ऐसे मेंटर्स मिल नहीं पाते हैं। अब जैसे कि मुझे सीखना है, मे बी रतन टाटा जी से मुझे सीखना है या फिर मुझे बिल गेट्स से सीखना है। बिल गेट्स उनके पास इतना टाइम नहीं है, लेकिन एटलीस्ट एक शॉर्टकट ही है, उसमें भी एक शॉर्टकट ही है कि उनकी बुक्स पढ़ लेता हूँ, क्योंकि कई बार बुक्स में उन्होंने अपना पूरा ज्ञान, अपने सारे एक्सपीरियंसेस, अपने ट्रबल्स और सारे लेसन्स शेयर किए होते हैं। तो वहीं से मुझे भी ये आइडिया है कि यार बुक्स पढ़ते हैं, और ज़्यादातर रिच लोगों में हैबिट होती है बुक्स पढ़ने की। तो मेरी भी जो जर्नी की शुरुआत थी ना, वो आपने जो रीज़न बताया ना, वो एक रीज़न था कि यार मेंटर से सीखना है, लेकिन बुक्स मेंटर मिलेंगे नहीं, चलो बुक्स से सीख लेते हैं। तो वहाँ से मेरी भी लाइफ की जर्नी की शुरुआत हुई थी, तो मैं आपसे रिलेट कर पा रहा हूँ बात पे। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ये कंक्लूजन पे जब आए आपको मेंटर चाहिए, ये कंक्लूजन, इसके पीछे कोई स्पेसिफिक स्टोरी है कि कुछ हुआ था ऐसा कि आपने कुछ बड़ा डिसीजन ले लिया था जो ख़राब साबित हुआ, जिसमें फेलियर फेस करने मिला, तब जाके रियलाइज हुआ कि यार किसी से सीख के करना चाहिए था, ऐसा कुछ हुआ था क्या?
सो मार्केट में हमने एक जैसे अभी एक काफ़ी कॉन्सेप्ट चल रहा है अभी, जैसे स्विगी का जो इंस्टा डिलीवरी एक फंक्शन अभी उन्होंने लॉन्च किया था काफ़ी मतलब कुछ टाइम पहले, और पोर्टर एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है पिकअप एंड ड्रॉप की सर्विस। सो जब ये चीज़ें मार्केट में इतनी कॉमन नहीं थी तब हमने एक मतलब एक सर्विस चालू की थी, इसका नाम था hello dude.
Hello dude, okay,
yes, और उसका काम यही था कि पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस देनी थी सिटी के अंदर में।
हम्म,
सो, उस टाइम पे जो जब हमने वो स्टार्ट किया था और उसको दो तीन साल तक एग्जीक्यूट भी किया था और अच्छे स्केल पे हम लोग अहमदाबाद में काम भी कर रहे थे, सिर्फ अहमदाबाद बेस्ड तो काम चल रहा था। तो वहाँ से उसको स्केल करने में मुझे जो इशू आ रहा था कि मैं इसको और कैसे स्केल करूँ, उस, उस टाइम पे शायद मैं उसको पैन इंडिया भी लेके आ सकता था, पर जो स्केल ना कर पाने का रीज़न शायद मेंटरशिप का कहीं कमी रहा और कैसे फंड कैसे रेस करना है वो मुझे उस समय उतना प्रॉपर आइडियाज़ नहीं थे कि कैसे फंड रेस हो सकते हैं।
राइट,
और शायद मैंने उसके लिए मेरे पास कोई अच्छा मेंटर होता तो शायद मुझे गाइड कर पाता या तो वहाँ पे थोड़े चैलेंजेस फेस किए थे और उसकी वजह से काफ़ी बार गलत डिसीजंस भी हुए थे उस टाइम पे।
एग्जैक्टली।
और लास्ट में फिर टर्नआउट यही होता है कि जब आपको पास डिसीजन गलत होते हैं तो कभी कभार आपको शट डाउन भी करना पड़ता है चीज़ों को, या फिर आपको उसको मेंटर को लाके ऑनबोर्ड करके, एक्सपीरियंस लोगों को ऑनबोर्ड करके फिर उसको आपको कंटिन्यू करना होता है। तो वो उस समय के चैलेंजेस थे। पर उस टाइम पे जो मैंने चीज़ें सीखी थी अपने, क्योंकि स्टार्टिंग में मेरा मेंटर था नहीं तो खुद ही करना लग गए सब चीज़ें, तो धीरे धीरे एक्सपीरियंस आ ही जाता है, फिर गिरते पड़ते तो सीख ही जाते हो।
हम्म, राइट, राइट।
तो जो एक्सपीरियंस मैंने गेन किया उस एक्सपीरियंस को मैंने फिर यूज़ किया अपने Real Estate buisness के अंदर में, और फिर वहाँ से उस buisness को स्केल किया।
नहीं, ये चीज़ तो बहुत सही है। वॉरेन बफेट का I think so ये किसी का तो कोट है, उन्होंने ये चीज़ कहा था कि you should learn from mistakes, but ये कहीं, कहीं ये नहीं लिखा है ज़रूरी कि आप ही वो मिस्टेक बनाओ, किसी और के मिस्टेक से भी आप सीख सकते हो। तो वही अगेन वो बुक का बात बता रहे थे कि आप मेंटर से सीख लो, बुक से सीख लो, वो भी वही लेसन दे रहे थे। बट कई बार ऐसा होता है कि हाँ हमें नहीं मिल पाता है मेंटर, बट हम अगेन एक्सपीरियंस करके तो हम सीख ही लेते हैं। और वो एक्सपीरियंस भी कई बार ऐसा होता है कि वेस्ट नहीं होता। कई बार लोगों को लगता है कि वेस्ट हो जाएगा, कई बार लोग यही सोच के चालू नहीं करते कि यार क्या हो गया, मैं फेल हो गया तो मैंने भी स्टार्ट किया अपना खुद का online buisness, या फिर मैं रियल एस्टेट में गया, मैं फेल हो गया तो क्या होगा। बट एट the end मुझे लगता है वो कोई भी चीज़ है ना वेस्ट तो नहीं जाती है, वो कहीं ना कहीं कंपाउंड होती है। जैसा आपके भी केस में हुआ, आपने वो फेलियर्स फेस किए, अलग अलग एक्सपीरियंसेस लिए, लेकिन उसके बाद वो उसका कंपाउंडिंग इफेक्ट फिर रियल एस्टेट में सारा दिखा। तो वो कैसा हुआ, उसका ट्रांजिशन क्या हुआ? मतलब आपने चलो आपने टैक्सी का भी सर्विसेज स्टार्ट किया, आपने ऐप स्टार्ट किया, आपने वो, अ, लोगों को आप हेल्प कर रहे थे फॉरेन के क्लाइंट से, ये सब चीज़ें हुई। उसके बाद रियल एस्टेट में ट्रांजिशन कैसा है और उसमें आपने ये डिसीजन लिया कि यार ये सब के अब छोड़ के मुझे रियल एस्टेट में घुसना चाहिए, ऐसा कुछ पिविटल पॉइंट था कुछ?
जब हमने ऐप स्टार्ट किया था तो उस टाइम पे हमने मल्टीपल सर्विसेज उस ऐप में रखी थी कि आपको कोई भी काम करना है then you can contact this app, आपका वो काम हो जाएगा। जैसे कि आपको प्रॉपर्टी चाहिए तो प्रॉपर्टी का एक वहाँ पे सेक्शन रहेगा, फिर आपको कुछ भी सामान इधर से उधर भेजना है उसका भी, तो हम लोग मल्टीपल चीज़ें उसमें कर रहे थे। फिर सोचा बाद में कि इसको स्केल करेंगे तो वो हो नहीं पाएगा, तो उसको स्पेसिफिकली सिर्फ डिलीवरी ऐप रखते हैं, बाकी सारी चीज़ें हटा देते हैं because उसका सॉल्यूशन अभी मार्केट में नहीं है।
हम्म।
तो रियल एस्टेट तब तो हम चालू कर चुके थे फिर भी, तो हम लोग थोड़ा थोड़ा उसका एक्सपीरियंस हमको उस समय थोड़ा थोड़ा एक इन एंड आउट हमें पता पड़ा था।
अच्छा। ओके।
तो फिर वहाँ पर ड्रॉप किया कि अभी इसको कंटिन्यू नहीं करेंगे, अभी फ़िलहाल इसी पे फोकस करते हैं, हेलो पे फोकस करते हैं, डिलीवरी ऐप पे फोकस करते हैं।
और जैसे लॉकडाउन लगा उसके बाद में आ, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सब चीज़ें उस समय बंद हो चुकी थी। तो हमारे पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस उस समय स्टार्ट था because क्या है कि कुछ स्पेशल परमिशन मिली हुई थी जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं उनके लिए। फिर उस समय पे मुझे ऐसा लगा था कि हमें फ़ंड रेस करना है। मैंने आपको बताया फंड रेस का मेरे को एक बहुत इशू आ रहा था, फंड कैसे रेस करना है। तो फिर लास्ट में यही हमने सोचा कि अब हमको खुद ही मतलब कहीं से रेज होना हो, हमको खुद तो अर्न करना ही पड़ेगा, बहुत अच्छा फंड हमें चाहिए तो। तो उसके लिए हमने रियल एस्टेट को वापस एक्टिव किया, पर डिफरेंट ब्रांड नेम से डिफरेंट, जिससे दोनों मैच ना हो, तो दोनों फिर हमारा हाँ तो उसके बाद फिर हमने रियल एस्टेट को प्रॉपर फोकस किया और उस पर काम करना स्टार्ट किया।
ब्रांड डाइल्यूट ना हो। हम्म।
तो कभी ऐसा लगा ही नहीं कि मैं वहाँ पे मतलब आ, मेरे को थोड़ा एक्सपीरियंस की कमी है, क्योंकि क्या है वो एक्सपीरियंस ऑलरेडी, चीज़ें buisness का एक्सपीरियंस ऑलरेडी मिल चुका था तब तक तो। और फिर वहाँ पे जो हर स्टेप पे आपको एक एक success मिलती जा रही है, हर मतलब ऐसा नहीं लगा अभी शुरुआत किया, शुरुआत तो बहुत पहले ही हो चुका है, ऐसा ऐसा फील आता था।
राइट, एग्जैक्टली, समझ रहा
और एकदम से वो चीज़ें फिर ग्रो हो गई।
हम्म।
मतलब अल्टीमेटली जो एक्सपीरियंस पुराना था उसको यहाँ पे ये नया buisness जैसा फिर फील ही नहीं आया।
हम्म।
ये तो ऐसे ही था कि हाँ सब कुछ आता ही है एक तरीके से।
समझ रहा हूँ। वो उतना डर नहीं था, वो उतना कन्फ्यूजन नहीं था जो कई बार buisness स्टार्ट करते वक्त कई बार लोगों को ये आता है कि क्या करे, कैसे करे, किससे बात करना है, वो सब चीज़ें आपने ऑलरेडी फेस कर चुके थे, तो आपको ऑलरेडी क्लैरिटी थी।
हाँ कंफ्यूजन नहीं था। हम्म हम्म।
बस वही सारा नॉलेज आपने एक न्यू buisness, एक न्यू मार्केट पे वही सारी एनर्जी और नॉलेज को लगाया तो उसको रिजल्ट मिला। तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, अगर आप शेयर करना चाहो कि जब रियल एस्टेट में पहला success का टेस्ट कैसा आया, मतलब क्या था, कोई ऐसा डील क्रैक हुई थी या क्या था, उससे पहले कुछ इनकम आई थी जो बहुत प्राउड फील कराती है। कई बार वो जो स्टार्टिंग का इनकम होता है मेरे हिसाब से कोई भी फील्ड में पहली इनकम आती है तो वो बहुत अच्छा लगता है, तो उसका कुछ ऐसा एक्सपीरियंस था कि यार डील क्रैक किया और बहुत अच्छा पैसा है?
हाँ, सो हमने एक्चुअली क्या दो पार्ट में रियल एस्टेट किया। मैंने आपको बताया ना, स्टार्टिंग में हमने ऐप के साथ में स्टार्ट किया था और उसमें क्या था कि हम लोग किसी को कोई प्रॉपर्टी चाहिए अहमदाबाद के अंदर में तो हम उनको प्रॉपर्टी उनको सर्च करके देते थे।
उस पर क्या था, कैसा था वो? सर्च करके ऑनलाइन हेल्प करता था।
हाँ, तो उस समय भी हमारी एक अच्छी मतलब कुछ डील्स उस समय क्रैक हुई थी।
ओके,
तो फर्स्ट डील पे हमको तब ऑलमोस्ट मतलब वो डील बड़ी थी तो हमको करीब डेढ़ दो लाख रुपए का इन प्रॉफिट आया था।
प्रॉफिट आया था। अच्छा।
पर फिर हमने सोचा मतलब उस समय उस उस पर्टिकुलर तीन महीने में हमको बहुत अच्छा प्रॉफिट आया था, पाँच छः लाख का प्रॉफिट आ गया था टोटल फर्स्ट थ्री मंथ्स में वो ऐप स्टार्ट करने के। पर हमको क्या था कि स्केल करना था, मैंने बताया जो स्केल करा था तो हमने वो सारे वर्टिकल्स निकाल दिए थे, सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रहे थे डिलीवरी ऐप पे। हमने इनकम की तरफ उतना फोकस किया नहीं उस समय पे। अब अगर कोई शायद मेंटर होता मेरे को तो बताता कि आप पैरेलली ये भी कर सकते हो, हाँ तो कम्प्लीटली शट डाउन मत करो।
हाँ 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 हाँ, एग्जैक्टली, रिजल्ट्स मिल रहे तो ये गलती कई बार होती है, मतलब मेरे साथ भी होती है और ये एंटरप्रेन्योर में होती है।
तो हाँ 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 हम्म।
एक जगह से थोड़ा रिजल्ट मिल गया, अरे चलिए ये तो थोड़ा आ ही गया, ये वाले पे ज़्यादा फोकस करते हैं। ये मेरे साथ भी बहुत बार हुआ है।
हाँ हाँ। <laughs> तो तो मुझे पता था कि पहले कि यहाँ से हमने रिजल्ट प्रोड्यूस किए हुए हैं, तो लॉकडाउन के बाद हमने फिर सोचा कि चलो अभी हमको फंड्स की ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग वापस से रियल एस्टेट स्टार्ट करते हैं। Then हमने अगेन उस पर पूरा फोकस करके काम करना स्टार्ट किया और हमें फर्स्ट डील में मुझे जहाँ तक याद है तो फाइव टू सिक्स लाख मिले थे फर्स्ट मंथ में ही।
वो भी ऐप के थ्रू था या ऑफलाइन था?
नहीं, वो ऑफलाइन था।
ऑफलाइन था, ओके।
हाँ तो वो ऑफलाइन था, मार्केट थोड़ा बहुत पता था और अपना जो buisness का एक्सपीरियंस वो सब यूज़ करके एक छोटी सी मतलब दो तीन लोगों की टीम बनाई थी और हमने पाँच छः लाख रुपए फर्स्ट मंथ में हमने अर्न किए थे।
Okay, very nice. अगर किसी को मतलब मेरे हिसाब से रियल रियल एस्टेट में जाना है तो वो स्टार्टिंग के कुछ लेसन्स होंगे, कुछ तो बातें होंगी जो लोगों को पता होना चाहिए, जो आपको पता होगी ना, ऑब्वियसली आपने किया था कि ये चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए अगर आपको रियल एस्टेट से अर्न करना है तो वो क्या बातें हो सकती है?
सो रियल एस्टेट एक पेशेंस वाला काम है, वहाँ पे अर्निंग अच्छी है पर आपको मतलब पेशेंस भी रखना पड़ेगा साथ साथ में, क्योंकि आपने काम किया इसका मतलब ये नहीं आपको पैसा आ गया। आपने काम किया तो वो डील पूरी भी होनी चाहिए।
एग्जैक्टली, हाँ।
हाँ, आपने काम किया और आपकी डील टोकन आ गया क्लाइंट का, तो इसका मतलब ये नहीं आपका पैसा आ जाएगा। तो वो पैसा आने में छः महीना भी लग सकता है, क्योंकि डील छः महीने चलेगी तो या फिर एक साल, वो डिपेंड करेगा डील टू डील, तो आने में टाइम भी लगेगा। तो आपको पहले पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। और रियल एस्टेट में आप आ रहे हैं तो बेटर है कि आप थोड़ा एक्सपीरियंस लेके आएँ। तो किसी कंपनी में कुछ टाइम काम कर लिया, छः महीना, साल भर, दो साल भर, वो जो आपका पर्सनल जितना आपको एक्सपीरियंस चाहिए उतना, तो थोड़ा पेशेंस, थोड़ा एक्सपीरियंस, और आपके अंदर में भागने की ताकत है। अगर किसी के अंदर भागने की ताकत है क्लाइंट को कोऑपरेट करने के लिए, क्लाइंट को सपोर्ट करने के लिए। एक्चुअल में क्या है कि मार्केट में जो प्रॉपर्टी बाय करता है ना, तो वो प्रॉपर्टी बाय मतलब एक इमोशनल चीज़ हो जाती है वो बहुत बड़ी।
हम्म, एग्जैक्टली, हम्म।
तो आप उसके इमोशन के साथ जस्टिफिकेशन कर सकते हैं तो इस इंडस्ट्री में आना ही सही है। बाकी अगर मतलब आपको बहुत एथिक के थ्रू काम करना पड़ेगा, because क्या है कि एक लाइफ चेंजिंग मोमेंट होता है एक प्रॉपर्टी खरीदना बहुत सारे लोगों के लिए।
किसी भी इंसान के लिए, राइट। तो रिस्क भी है, मतलब रिवॉर्ड भी है, रिस्क भी है कि कई बार कुछ गलत हो गया तो आप अकाउंटेबिलिटी लोग आपकी ले सकते हैं।
हाँ, तो रिस्क भी है। हाँ हाँ, यस, अकाउंटेबिलिटी लेनी पड़ती है वहाँ पे।
तो ऐसा कुछ मतलब ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है या फिर कोई एक्सपीरियंसेस है, बैड एक्सपीरियंसेस में भी जो आप जैसे आपको लेसन मिला कि भाई ये नहीं करना चाहिए। जैसे कई बार may be for example may be कुछ लोग फॉल्स प्रॉमिस कर देते होंगे या फिर कुछ ऐसे बहुत सी चीज़ें मुझे लगता है रियल एस्टेट में होती ही है।
रियल एस्टेट के अंदर में ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं और मतलब इन सब चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ता है। हमें एक्सपीरियंस कभी अभी क्या होता है कि हमारे चीज़ें सेट होती हैं, हमारा एक, एक आ, काम करने का तरीका सेट होता है। मैंने एक्सपीरियंस किया है कि अगर हम कुछ नया ट्राई करते हैं उससे अलग, तो वहाँ पे रिवॉर्ड भी अच्छा दिखता है कभी कभार, पर रिस्क भी उतना ही होता है। तो पर फिर भी हम थोड़ा थोड़ा ट्राई करते रहते हैं कि कहीं ना कहीं हम वो अपॉर्चुनिटी को मिस आउट ना कर जाएँ। तो मैंने ऐसा हुआ है कि हमने अगर थोड़ा भी अगर अपनी लाइन को चेंज किया है ना, तो वहाँ पे थोड़ी बहुत इनिशियल लेवल, इनिशियल टाइम पे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। तो ये भी ध्यान रखें कि मतलब अगर आप एक रेगुलर प्रोसेस को चेंज करने जा रहे हैं, अपने चेंज करने जा रहे हैं, तो वहाँ पे आपको मुश्किलें हो सकती हैं। अभी मैं किसी के साथ में काम कर रहा हूँ, किसी एक बिल्डर के साथ में काम कर रहा हूँ और मेरा उससे अच्छा ट्यूनिंग है, मेरा अच्छा वहाँ पे काम हो रहा है, और जैसे ही मैंने एक बिल्डर चेंज किया, दूसरे बिल्डर के पास गया, तो मेरे को ट्यूनिंग सेट होने में टाइम लगेगा।
प्लस मैंने वहाँ पे काम कर दिया और फिर वहाँ पे अगर वहाँ का सिस्टम अच्छा नहीं है तो वो फिर मेरे लिए भी ट्रबल क्रिएट कर सकता है। तो मतलब दोनों चीज़ पैरेलली चलती हैं। तो अल्टीमेटली यही है कि हमें हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा। और अगर हमने मान लीजिए अगर एक्सपीरियंस लिया हुआ है पहले तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लैरिटी होती है कि यहाँ पे ये इश्यूज आ सकते हैं, यहाँ पे ये चीज़ें रह सकती हैं।
मुझे पर्सनली रियल एस्टेट में काफ़ी इंटरेस्ट है। मुझे लगता है ये वन ऑफ द बेस्ट चीज़ होती है इन्वेस्टमेंट के लिए। I don't know, काफ़ी सारे जो स्टॉक मार्केट वाले लोग तो होते हैं वो लोग बोलते हैं नहीं नहीं स्टॉक स्टॉक स्टॉक, बट मुझे एक, एक बोलते हैं ना आप इमोशनल कनेक्शन होता है रियल एस्टेट से कि आप कुछ खरीदते हो। अब अभी मैंने भी अपना घर खरीदा तो वो एक अलग ही फील आता है, एक अलग ही सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस और प्राउडनेस फील होती है। और मुझे लगता है इंसान इमोशनल क्रिएचर ही है, जितना भी वो बोले लॉजिकल लॉजिकल, बट है हम लोग इमोशनल क्रिएचर्स। तो उस ये सारी चीज़ों को नज़र रखते हुए मैं पूछना चाहूँगा कि रियल एस्टेट सच में कितना पोटेंशियल आपको लगता है रियल रियल एस्टेट में? मतलब बहुत से आजकल फेमस हुआ है कि है ना आप घर खरीदो मत, आप घर रेंट कर लो, रेंट करो रेंट करो उतना ही पड़ेगा। इसके ऊपर आपका ओपिनियन क्या है?
देखो, मेरा ओपिनियन ऐसा मानना है कि रेंट ज़्यादा अच्छा है, मतलब क्योंकि क्या है कि वो जो पैसा है ना उसको कहीं और इन्वेस्ट करके वहाँ से और अच्छा उस पैसे को ग्रो कर सकते हैं। रेंट पे क्या है कि आप एक जगह एक तो बाउंड हो जाते हो। अभी अभी लाइफ इतनी फास्ट हो चुकी है ना कि आज मैं अहमदाबाद रह रहा हूँ, हो सकता है दो साल बाद मुझे मुंबई शिफ्ट होना पड़े किसी और बड़े प्रोजेक्ट के लिए, किसी और काम के लिए। कोई जॉब कर रहा है तो उसको जॉब शिफ्ट होना पड़ता है, तो उसने घर तो वहाँ ले रखा हुआ है ऑलरेडी, अब वो दूसरा घर आके मुंबई में लेगा, फिर उसको बेचने के लिए निकालेगा। तो उससे बेटर है कि रेंटल इनकम जो जो रेंटल जो होता है वो बेस्ट होता है। वहाँ पे आप रेंट पे कर रहे हैं, आपको लगा कि मुझे शिफ्ट होना है, शहर में भी शिफ्ट होना है, एक एरिया से दूसरे एरिया में, आप कभी भी स्विच कर सकते हैं।
फ्लेक्सिबिलिटी रहती है।
हाँ, प्लस इतना बड़ा एसेट आपको बहुत छोटे से रेंट में आपको मिल जाती हैं चीज़ें, और आपको टेस्ट चेंज करना है कभी कि नहीं मुझे अब इस टाइप की चीज़ें चाहिए, तो आप वहाँ शिफ्ट हो सकते हो। तो एक फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, आप हर तरीके से फ्लेक्सिबल रहते हैं। और जब हम बेचने जाते हैं ना ज़्यादातर, रिसेंट में आपने देखा होगा, जब बेचने जाते हैं तो तब वो रेट नहीं मिलता है जो हाँ एक्सपेक्टेशन होता है, क्योंकि आपको फिर फटाफट बेचना है, कहीं और शहर में शिफ्ट होना है तो वहाँ पे फटाफट खरीदना है, तो महंगे में यहाँ पे खरीदोगे, सस्ते में वहाँ पे बेचोगे, तो इसलिए रेंटल मैं प्रेफर करता हूँ।
एक्सपेक्टेशन रहता है कई बार। हम्म। ओके।
हाँ,
लेकिन एट द एंड अगर इन्वेस्टमेंट की बात करा जाए या फिर अगर रियल एस्टेट की बात करा जाए तो आपको क्या लगता है इंडिया में कौन सी कौन सी जगह है जहाँ पे अच्छा रिटर्न्स मिल सकता है ये सारी चीज़ें?
जो अभी नई चीज़ें डेवलप हो रही हैं, आप देखना कभी भी ओल्ड सिटी से जो महंगा प्राइस वो न्यू सिटी का हो रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे चीज़ें प्लानिंग से हो रही हैं, वहाँ पे रोड वाइड हैं, वहाँ पे ट्रैफिक का इशू नहीं होता इतना ज़्यादा। तो ये सब चीज़ों को हाँ हाँ वो यहाँ पे हाँ ट्रैफिक का इशू है बिल्कुल।
ट्रैफिक तो अभी आप मुंबई में आए हो तो आपने देखा ही होगा कितना ट्रैफिक का इशू है इधर पे। हाँ।
जो अभी नया डेवलपमेंट्स हो रहे हैं ना, वो अगले पचास सौ दो सौ साल की प्लानिंग से हो रहे हैं।
हम्म।
तो वहाँ पे जो आ, क्या बोलते हैं लाइफस्टाइल, वहाँ पे जो चीज़ें रहेंगी ना वो मॉडर्न रहेंगी और वो लंबी चलेंगी।
तो वहाँ के रियल एस्टेट मार्केट भी बहुत फास्ट ग्रो हो रहा है। क्योंकि देखो अभी कोई चीज़ अब मैं यहाँ से कोई पचास किलोमीटर दूर जाके एक चीज़ डेवलप करने लग जाऊँ और वो टाइम लेगी थोड़ा सा बनने में, लेकिन जब वो बन के रेडी होगी वो एकदम एक नए मॉडल के तरीके से बन के रेडी होंगी।
राइट
प्राइस अभी एकदम कम होगा, पर जब वो बन के रेडी होगा प्राइस उसका एकदम पीक पे पहुंच जाएगा, और जहाँ पे हम लोग बैठे हुए हैं, जो ओल्ड सिटी है या फिर जहाँ पे हम बैठे हुए हैं, अगर वहाँ पे हम इन्वेस्ट करेंगे तो ऑलरेडी प्राइस पीक पे है, अब एक नया पीक बनने में उसको टाइम लगेगा।
बहुत जल्दी बढ़ेगा। राइट एग्जैक्टली एग्जैक्टली और ये चीज़ होती है, जैसे मुंबई में भी ये चीज़ काफ़ी बोली जा रही है कि यहाँ का प्राइसेस बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है, बेसिकली बबल बन चुका है कि यहाँ पे मुंबई में। इसके ऊपर क्या कुछ है, आपका क्या ओपिनियन है कि मुंबई के प्राइस रेट बहुत ज़्यादा है, तो उसके ऊपर क्या ओपिनियन है?
अब मुझे लगता है कि वो डिमांड एंड सप्लाई पे होता है। अभी यहाँ पे डिमांड काफ़ी ज़्यादा है तो इसलिए प्राइस ओवर है, पर अगर पॉपुलेशन कहीं और शिफ्ट होने लग गई, मुंबई के आसपास में शिफ्ट होने लग गई, वहाँ पे कुछ ऐसा नए नए प्रोजेक्ट्स आने लग गए, तो उसके बाद में मतलब वो प्राइस में फिर वो इशू आएगा। तो वो डिपेंड करता है कि डिमांड सप्लाई पे। आज अच्छी डिमांड है और फ्यूचर में रहेगी तो हंड्रेड परसेंट इसके प्राइस,
बट ऐसा भी होता है, मतलब ऐसा कई बार ऐसा लोग भी बोलते हैं कि जो बना लेते हैं वो लोग रेट गिरने नहीं देते, इसलिए वो रेट पे मतलब बना के रखते हैं, और कई बार उतनी डिमांड नहीं रहती है फिर भी वो रेट नीचे नहीं गिरता है ऐसा।
तो वो फिर जो नहीं करने थे उनकी कैपेसिटी पे वो कितना तक होल्ड कर सकते हैं <laughs> उनकी कैपेसिटी है उसको होल्ड करने की उधर तक, तो वो बना सकते हैं।
हाँ, इधर कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। राइट। अगर बात करें भी आप रियल एस्टेट में आए, फिर फिर आपने वो रियल एस्टेट में और आगे क्या, आगे की कहानी कैसे बढ़ी, क्या आगे क्या चल रहा है और अभी क्या चल रहा है करंट?
सो रियल एस्टेट में मैं पहले अहमदाबाद में काम करता था। अहमदाबाद में अच्छे बिल्डर के साथ में मैं काम कर रहा था, पर मैं जैसे बताया ना कि मुझे कुछ एक नया प्रोजेक्ट चाहिए था जहाँ पे growth अच्छी हो। अभी अहमदाबाद मैंने बताया कि अहमदाबाद ऑलरेडी ग्रो हो चुका है, अब वहाँ पे अगर ग्रो करना है तो अहमदाबाद के अंदर मुझे ग्रो करना है तो मुझे थोड़ा सा आउटस्कर्ट्स में आना पड़ेगा।
एग्जैक्टली हम्म।
पर अहमदाबाद के पास में ही एक धोलेरा शहर डेवलप हो रहा है, Dholera Smart City, और उसका प्रोजेक्शन ऐसा है कि वो अगले तीस साल में बन के रेडी होगा पूरा शहर।
ओके।
तो उसका साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो वो मुंबई से थोड़ा बड़ा है साइज़ में।
अच्छा, पूरा। हम्म।
हाँ पूरा जब वो बन के पूरा कम्प्लीटली डेवलप होगा, अहमदाबाद से दो गुना साइज़ है, सिंगापुर कंट्री जो है उससे भी बड़ा है।
अच्छा। अच्छा।
हाँ टोटल साइज़ में अगर मैं बात करूँ तो। तो एक फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट है जो अभी ऑन गोइंग है, बस उसका डेवलपमेंट वहाँ पे चल रहा है, अभी वो बसा नहीं है अभी तक। तो वहाँ पे रोड बन रहे हैं, रास्ते बन रहे हैं, वहाँ पे एयरपोर्ट बन रहा है, हाईवेज़ बन रहे हैं, कंपनियाँ आ रही हैं, कुछ समय में और भी कंपनियाँ आ जाएंगी, और ऐसे करते करते अगले बीस तीस साल के अंदर में वो शहर बस जाएगा।
समझ रहा हूँ, ओके।
तो मेरा को वहाँ पे एंट्री करने के लिए तीस साल बाद नहीं जाना है, क्योंकि वहाँ पे तब तो फिर से वो अहमदाबाद वाले रेट बढ़ जाएंगे वहाँ पे।
एग्जैक्टली।
तो मेरे को एंट्री पॉइंट चाहिए था अभी का, तो मैंने बहुत ही जल्दी एंट्री कर ली वहाँ पे, और एंट्री करके कुछ दो तीन सालों में मैंने वहाँ पे अच्छा ग्रो कर लिया।
राइट।
जो मैंने खुद ने इन्वेस्टमेंट किए थे वो मल्टीपल टाइम ग्रो हो गए हैं।
अच्छा,
यस, और वहाँ पे हम लोग
उसका आप कुछ एग्जांपल देना चाहोगे, जैसे कि थोड़ा बहुत मे भी कुछ एक फिगर कि हाँ इतना मैंने डाला था इतना हो।
देखो ये ये चीज़ मार्केट में मतलब जिन्होंने भी डाला था उनका ग्रो हुआ ही होगा, अगर उन्होंने अच्छे से रिसर्च करके डाला हो, ओवर प्राइस चीज़ें ना खरीदी हो। तो पिछले तीन सालों में धोलेरा ने अलग अलग जगहों पे अलग अलग रिटर्न्स दिए हैं। कुछ एरिया में डबल ट्रिपल भी हुआ है, कुछ एरिया में सात आठ गुना भी हुआ है, वो डिपेंड करता है एरिया टू एरिया। तो हम <laughs> तो आप एवरेज निकाल लो इसका।
हम्म, आपका क्या था? अच्छा, ओके, क्योंकि आपने अलग अलग जगह पे लेकर रखे।
<laughs> अलग अलग जगह पे इन्वेस्ट किया हुआ था।
ओके, तो उसका एवरेज हो गया होगा काइंड ऑफ, लेकिन हर जगह पे एट the end growth ही है।
हम्म growth है, यस।
और ये मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है मेरे हिसाब से, अ, सबको, कोई भी जो रियल एस्टेट में सोचता है करने का, तो वो यही है, अ, जहाँ पे मतलब मार्केट पूरा सैचुरेट हो गया वहाँ पे नहीं, आप जहाँ पे इनिशियली growth का स-, मतलब वो कर्व स्टार्ट ही हो रहा है, जितना जल्दी बोलते हैं ना आप वो ट्रेंड को जितना जल्दी कोई इंसान पकड़ लेता है उतना ज़्यादा कमा लेता है। और कई बार ऐसा होता है भी, जैसे उल्वे ये सब अभी ब्रिज बना है जो मुंबई से, जो डायरेक्टली मुंबई को नवी मुंबई में कर रहा है, उल्वे अभी कुछ सालों पहले जो रेट थे अभी उससे बहुत ज़्यादा है, अभी सत्तर अस्सी लाख में I think so one B H K two B H K मिल रहा है जहाँ तक मुझे पता है। बट अब जाके अभी जो लेंगे तो उतना उन लोगों को प्रॉफिट नहीं मिलेगा। कंस्ट्रक्शन होता है, कुछ नया कुछ प्लान विजन के साथ जब कुछ चीज़ बनाई जाती है तो वो बनने से पहले तक के उसके रेट काफ़ी कम रहते हैं, लेकिन जैसे ही एक बार वो चीज़ बन जाती है उसका रेट काफ़ी बूम आता है और उस पर काफ़ी प्रॉफिट मिलता है। तो जो लोग भी समझदार होते हैं पहले ही वेव को राइड कर लेते हैं जो लोग, उन लोग को बहुत प्रॉफिट मिलता है।
इसमें एक और चीज़ इन्वेस्टर और जो प्रॉपर्टी बायर्स गलती करते हैं कि वो लोग है ना इमोशनल इन्वेस्टिंग करते हैं, मतलब वो इन्वेस्टमेंट में इमोशंस डाल देते हैं। मतलब अल्टीमेटली आपको अपने इमोशंस को, अपने दिल को इन्वॉल्व नहीं करना है प्रॉपर्टी खरीदते हुए, आपको दिमाग को इन्वॉल्व करना है। अगर आप अपना खुद का घर खरीद रहे हो जहाँ पे आपको सालों साल रहना है, वहाँ तो आप अपना इमोशंस भी लगा सकते हैं, क्योंकि वो आपको बेचना नहीं है, वहाँ पे आपको उसको रहना है।
राइट, एग्जैक्टली, राइट,
पर जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तब आपको अपना दिमाग का हंड्रेड परसेंट इस्तेमाल करना है। लोग देखते हैं यहाँ तो अभी कुछ है ही नहीं, यहाँ तो एकदम खाली पड़ा हुआ है। गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है कि यहाँ पे हाईवे बनने वाला है, टेंडर उसका पास हो चुका है, कंपनी को काम अलॉट हो चुका है, वो कंपनी दो तीन महीने में आने वाली है, वहाँ पे काम स्टार्ट करने वाली। तो वो बोलते हैं यहाँ तो अभी हाईवे है ही नहीं।
समझ रहा हूँ।
अब हाईवे बनने के बाद तो फिर प्राइस पाँच गुना हो जाएगा।
हम्म, राइट।
तो राइट टाइम कौन सा था, हाईवे बनने से पहले या हाईवे बनने के बाद?
ये पता कैसे चलता है अगर मुझे किसी कोई जगह है जहाँ पर डेवलपमेंट होने वाला है और ये सब, इसका नॉलेज कहाँ से मिलता है, मतलब इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है? मुझे लगता है जो इन्फॉर्मेशन सही टाइम पे मिल गई तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है इस चीज़ों से।
इसमें क्या होता है, आज से दस पंद्रह साल पहले मीडिया इतना स्ट्रांग नहीं था, इंटरनेट इतना था नहीं, तो इन्फॉर्मेशन हमको मिलती थी जो रियल एस्टेट ब्रोकर्स और जो कंसल्टेंट होते थे उनके थ्रू। वो सही बोल रहा है गलत बोल रहा है उसको वेरीफाई करने के भी तरीके कम थे हमारे पास।
पर आज की डेट में हमारे पास सारी चीज़ों की अवेलेबिलिटी है। टेंडर पास हुआ है नहीं हुआ, आप गूगल पे सर्च करेंगे आपको हर चीज़ मिल जाएगी।
सिर्फ गूगल से, सिंपल गूगल सर्च से मालूम पड़ जाएगा।
हाँ, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं धोलेरा की बात करता हूँ, तो धोलेरा के ट्विटर हैंडल पे जाओगे तो अभी वहाँ पे क्या चल रहा है वो अपने अपडेट डालते रहते हैं कि आज हमारे यहाँ पे सीएम की विजिट हुई है, आज हमारे यहाँ पे ये कंपनी की विजिट हुई है, आज हमारे यहाँ पे ये चीज़ों की विजिट हुई है, अब ये एयरपोर्ट का काम शुरू हो गया है, एयरपोर्ट को इतना टाइम बना के रेडी कर देंगे।
ओके।
ये सब अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाते हैं। उनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी है, वहाँ पे आप जाके देखोगे तो टेंडर की कॉपीज़ वहाँ पे आपको अवेलेबल होती हैं कि इसका टेंडर इस कंपनी को मिला हुआ है, इसका टेंडर इस कंपनी को मिला हुआ है।
तो उसकी ऐसी कुछ वेबसाइट्स होती है, कोई ऐसी वेबसाइट जहाँ पे चेक कर सकते हैं, आपको ऐसा पता है कुछ?
हाँ हाँ, मतलब वो हर प्रोजेक्ट की अलग अलग होती हैं। जैसे ये धोलेरा की मैं बता रहा हूँ, कोई और प्रोजेक्ट भी होगा जहाँ पे इन्वेस्टमेंट तो लोग हर जगह पे करते हैं।
ओके। हाँ।
तो आज मतलब इन्फॉर्मेशन निकालने का सोर्स हर जगह पे अवेलेबल है। आप नेट पे इजीली आप आप सर्च करेंगे ना कि टाटा ने धोलेरा में इन्वेस्टमेंट किया है कि नहीं किया, आप उसके बारे में सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी।
Exactly, okay.
तो आज रिसोर्सेज बहुत सारे अवेलेबल हैं। बाकी हमसे कोई मिलता है, हमसे कोई गाइडेंस मांगता है तो हमारे पास उनकी कॉपीज़ रहती हैं, because हम उस फील्ड में काम कर रहे हैं तो क्लाइंट को दिखाना पड़ता है कि ये टेंडर पास हो गया, उसकी कॉपी ये है।
Right, right.
प्लस आप चलिए हमारे साथ विजिट कीजिए तो वहाँ पे सारी चीज़ें आपको ग्राउंड पे होते हुए दिखेंगी। कुछ प्रोजेक्ट आने वाले हैं, कुछ प्रोजेक्ट नहीं आने वाले हैं, या फिर कुछ क्या होता है कभी कभार क्या होता है कि चीज़ें पोस्टपोन भी हो जाती हैं। कोई प्रोजेक्ट आया, अभी मान लो उसका प्रोजेक्ट स्टार्ट होना नवंबर से, तो अब नवंबर में नहीं हुआ, मार्च में स्टार्ट हुआ, पर गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है पब्लिक फोरम में, उसका काम अलॉट कर दिया है, उसका टेंडर पास कर दिया है, पैसा थोड़ा अलॉट कर दिया है, तो काम तो होना ही है, आज नहीं तो कल वो चीज़ें तो होनी ही है।
वो हो ही जाएगा, बस थोड़ा टाइम ज़्यादा ले लेगा।
यस हाँ हाँ
राइट, बट इसके ऊपर भी अभी मेरे हिसाब से काफ़ी काम चल रहा है कि कमिटमेंट्स लोगों के फुलफिल हो, जल्दी फुलफिल हो, रेरा ये सब चीज़ें जो आई, वो उसका क्या चल रहा है अभी आपके हिसाब से?
हाँ,
ग्राउंड रियलिटी मेरे हिसाब से मैं पूछना चाहूँगा उसका।
अभी बहुत सारी चीज़ें कस्टमर के फेवर में हो गई हैं जो पहले आज से पंद्रह साल पहले वो चीज़ें नहीं हुआ करती थी, क्योंकि जैसे जैसे अ, मैंने बोला मीडिया स्ट्रांग हो रहा है, social media स्ट्रांग हो रहा है, हर चीज़ें हो रही हैं। गवर्नमेंट भी आप देखना आज हर चीज़ों में एकदम प्रोएक्टिव तरीके से कुछ भी इश्यूज आते हैं तो जैसे वो social media पहुंचता है सब लोग प्रोएक्टिव हो जाते हैं।
राइट, एग्जैक्टली, हाँ।
तो तो उस तरीके से अगर देखा जाए तो चीज़ें बहुत ही फेवर में हो चुकी हैं जो कस्टमर है उसके।
हम्म।
और डेवलपर भी यही चाहते हैं कि जैसे हम डेवलपर हैं वहाँ पे धोलेरा में काम करते हैं, तो हम भी यही चाहते हैं कि हमने जो कमिट किया है कि इस टाइम फ्रेम में हम ये काम करके देंगे, तो हम भी उसमें बाउंड होते हैं कि हमें भी कस्टमर को एक नेगेटिव एक्सपीरियंस नहीं देना है और हमारे कमिटमेंट पे फुल उसको फुलफिल करना है, जिससे कि उसका पैसा भी ग्रो हो और फ्यूचर में एक हम मेरा और कस्टमर का एक लंबा रिलेशनशिप चले, एक ब्रांड बना है।
राइट, ब्रांड एक बना रहा है, एक नाम बना रहा है, trust at the end business is all about trust.
यस हाँ,
तो वो ट्रस्ट मेंटेन करने पे और अब लोगों का फोकस आ गया, स्पेशली कि अब social media ये सब ज़माने में और जहाँ हर कोई इस चीज़ को फेवर कर रहा है, मतलब नॉलेज है सबके पास और नॉलेज शेयर भी कर सकते हैं ईजिली, सब लोग अपना ओपिनियन डाल सकते हैं।
यस
है, अ, मैंने भी, भी रिसेंटली मेरी एक दोस्त थी आनंद, आनंद लता जी, वो भी बताते कैसे गव वो ट्रेन से ही सफ़र कर रहे थे, उनको कुछ तो इशू लगा, उन्होंने फ़ौरन कंप्लेंट करी और with in few minutes government वाले आए, उन्होंने उनको वो चादर वादर कुछ तो चाहिए था, वो सारी चीज़ें उन्होंने कर दी। मतलब काफ़ी गवर्नमेंट भी प्रोएक्टिव हो चुकी है इन चीज़ों से रिलेटेड। पहले ऐसा नहीं कि नहीं नहीं है तो नहीं यार, कस्टमर कुछ कर नहीं सकता है और दूसरी तरफ से गवर्नमेंट भी कुछ नहीं करेगी, ऐसा नहीं है। अब पहले से बहुत ज़्यादा बेटर हो गई ये चीज़ें, दोनों तरफ से एक्शन लिए जा रहे हैं जो कि एट the end customers के फेवर फेवर में ही है। आपके हिसाब से क्या मेजर गलतियाँ होती है जो लोग रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करने जाते हैं तो करते हैं? जैसे कि एक तो आपने बताया कि लोग इमोशनली बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होकर कई बार सोचने की कोशिश करते हैं, जो दिख रहा है बस उसके ऊपर फोकस करते हैं, बट क्या बनेगा उस पर फोकस नहीं करता। तो और ऐसी कुछ और भी टिप्स है जो आपके हिसाब से आप लोगों को समझना चाहिए?
एक और चीज़ है कि लोगों को अभी भी ये लगता है कि चीज़ें होने में टाइम लगता है, पर ऐसा नहीं है। अब पहले एक ब्रिज बनने में दो दो तीन तीन साल लगते थे, अब पाँच छः महीने में बन के चीज़ें रेडी हो जाती हैं। आपको शायद पता नहीं याद है कि नहीं, बट आज से दस पंद्रह साल पहले की जब स्टोरी, तो आप जब भी निकल रहे हो स्कूल के लिए तो एक ब्रिज हमेशा बनता ही रहता था, और वो हम उसको सालों साल देख रहे हैं कि वो बन ही रहा है।
हम्म हम्म राइट एग्जैक्टली
तो अब वो स्टोरीज बहुत कम हो चुकी हैं,
हम्म एग्जीक्यूशन फास्ट हो गया है।
एग्जीक्यूशन फास्ट हो चुका है।
हम्म
तब टेक्नोलॉजी भी स्लो होंगी उस टाइम पे, अब वो टेक्नोलॉजी वगैरह अब एडवांस हो चुकी हैं।
हम्म
तो वो पुराने थॉट्स को हमें निकालना पड़ेगा। ज़माना बदल गया है, चीज़ें डे बाय डे और फास्ट हो रही हैं। आज जिस स्पीड पे काम हो रहा है शायद फ्यूचर में और भी स्पीड से काम होगा। तो अगर हाईवे बन रहा है तो ये अभी सालों साल बनता रहेगा, ऐसा नहीं है, वो कुछ ही साल में बन के कंप्लीट हो जाएगा। एयरपोर्ट बन रहा है तो वो सालों साल बनेगा, छः साल दस साल में बन के रेडी होगा, वो ऐसा अब नहीं रहा। वो प्रोजेक्ट अब कम समय लेते हैं।
राइट एग्जैक्ट कंपैरेटिव काफ़ी कम हो गया है।
हाँ कम, हाँ।
और ये चीज़ तो मैंने भी नोटिस करी है टू बी वेरी ऑनेस्ट कि अब है ना एग्जीक्यूशन थोड़ा फास्ट हो गया है, प्रोजेक्ट्स काफ़ी सारे सुनाई देते हैं और वो जल्दी। अभी जैसे रिसेंटली मैं मुंबई के कई सारे देखता है सुनता है, तो इतने टाइम में सुनना आ रहा है कि ये रोड भी बन गया है, अभी वाला रोड खुल गया है, ये कोस्टल रोड खुल गया है, अभी अटल सेतु खुल गया है। ऐसे काफ़ी सारे न्यूज़ में आता रहता है कि रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर पे एक्चुअली गवर्नमेंट काफ़ी फोकस कर रही है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि one of the best investment एक गवर्नमेंट जो चीज़ पे कर सकती है वो है इंफ्रास्ट्रक्चर, जिससे सबसे ज़्यादा रिटर्न्स मिलेगा गवर्नमेंट को भी और सबसे ज़्यादा लोगों को भी सबसे ज़्यादा उससे फ़ायदा होगा। तो ऐसी धुलेरा की अगर मैं बात करूँ तो यही सारे रीजंस थे जिसकी वजह से आपने धुलेरा को चुना। और और भी क्या मतलब सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट्स क्या लगता है आपको धुलेरा के बारे में जो?
अब मैं आपको पहले थोड़ा धोलेरा के बारे में बताता हूँ।
हाँ हाँ।
हमने इतनी सारी बातें कर ली, बट धोलेरा में एग्जैक्टली क्या है?
हम्म हम्म।
तो धोलेरा इंडिया का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है, जो कि मैंने आपको साइज़ का बताया, इतना बड़ा साइज़ है। हाँ, 920 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है वो पूरा का पूरा एरिया।
सिंगापुर से हम्म। ओके।
उसको अपना एक एयरपोर्ट मिल रहा है उस शहर को। एयरपोर्ट पे आज की डेट में आप जाके देखेंगे तो वहाँ पे काम चल रहा है, फुल स्पीड में वहाँ पे काम हो रहा है। दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक एक्सपेक्टेड है वो बन के रेडी हो जाएगा उसका फर्स्ट फेज़।
ओके।
अहमदाबाद से धोलेरा के लिए स्पेशल एक हाईवे बनाया जा रहा है। हाईवे मतलब कि एक्सप्रेस वे, मतलब जो नॉन स्टॉप जो होता है, तो वो बनाया जा रहा है वहाँ पे। तो अहमदाबाद से वो एक्सप्रेस वे से कनेक्ट होगा तो आप विद इन वन आवर के आप अहमदाबाद से धोलेरा पहुँच सकते हैं। तो उससे कनेक्टिविटी बहुत स्ट्रांग होगी। एयरपोर्ट उसको मिल ही रहा है, उसके आसपास में पोर्ट्स भी हैं। तो इतनी सारी चीज़ें वहाँ पे एक शहर को दी जा रही हैं, तो उसका कोई इंपॉर्टेंस होगा, उसका कुछ एक प्लानिंग होगा कि अब क्या है कि शहर जो है ना ऑलरेडी जो अहमदाबाद है, मुंबई है, दिल्ली है, ये ओवर क्राउडेड हो चुके हैं। तो इधर का जो वो मतलब क्या बोलते हैं पॉपुलेशन है, उसे कंट्रोल करने के लिए ऐसे छोटे छोटे शहर आसपास में बनाने पड़ेंगे, तब जाके वो चीज़ें एक शहर के ऊपर लोड नहीं आएगा।
सस्टेन हो पाएगा, हाँ बराबर।
हाँ, तो अगले उस शहर के अंदर में अगले तीस साल में बीस लाख लोगों को बसाने का प्लानिंग है।
अच्छा, ओके।
हाँ, जिसमें बाईस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया बन के ऑलमोस्ट वहाँ पे रेडी है। वहाँ पे टाटा जैसी कंपनियाँ वहाँ पे आ गई हैं, अपना काम कर रही हैं। वहाँ पे वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनाया जा रहा है वहाँ पे। अभी रिसेंटली अदानी ग्रुप ने भी अनाउंस किया है कि वो लोग वर्ल्ड का सोलर पार्क बड़ा बनाएंगे। तो अगर वो बनता है तो फिर ये वर्ल्ड का बड़ा सोलर पार्क नहीं रहेगा, बट जब इसका अनाउंसमेंट हुआ था तब ये वर्ल्ड का बड़ा सोलर पार्क का अनाउंसमेंट यहाँ पे हुआ था। तीन सौ मेगावाट वहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है।
हो रही है, ओके।
हाँ, तो ये सब जो डेवलपमेंट्स हैं वहाँ पे हो रहे हैं। और अभी जो कोविड के बाद से पूरे वर्ल्ड में चाइना एक मार्केट नेगेटिव हो रहा है, मतलब चाइना में अगर देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड प्रेफर कर रहा है कि वहाँ पे हम लोग ना जाएं, किसी और कंट्री को ऑप्ट करें। तो उसका एक अल्टरनेट बेस्ट ऑप्शन जो निकल के आ रहा है वो इंडिया ही है।
हम्म।
तो सेमीकंडक्टर जो चिप्स बनाई जाती है, जो चाइना में बनाई जाती हैं, उसका काफ़ी सारा मार्केट इंडिया में शिफ्ट हो रहा है। और गवर्नमेंट ऑफ गुजरात ने धोलेरा को सेमिकॉन सिटी का नाम दिया हुआ है। वहाँ पे सेमीकंडक्टर से बड़े बड़े प्लांट लगेंगे। टाटा ने अनाउंस किया है कि हम लोग वहाँ पे इसी मार्च से सेमीकंडक्टर का प्लांट लगाना स्टार्ट करेंगे धोलेरा में।
धोलेरा में ही, राइट। और ये भी एक चीज़ रहती है कि जब ऐसे बड़ी कंपनीज शिफ्ट होती है तो उधर पे काम करने के लिए लोग चाहिए होंगे, अगर लोग रहेंगे तो फिर वहाँ पे आजू बाजू लोग भी रहेंगे, तो वहाँ पे
हाँ, सो वो शहर पे वो जो फोकस करने वाले हैं वो स्पेस और रिन्यूएबल एनर्जीज और सेमीकंडक्टर, इन तीन इंडस्ट्री में वो लोग वहाँ पे बड़ा काम करने वाले हैं। तो गवर्नमेंट की ऑलरेडी प्लानिंग ऑलरेडी हो रखी है। उसके नज़दीक में वर्ल्ड का सबसे बड़ा म्यूज़ियम बनाया जा रहा है जिसका नाम है लोथल। टाटा भी उसी पे काम कर रही है। ऐसा कहा जाता है कि जब वो पूरा बन जाएगा, वो पांच फेज़ में बनेगा। अभी फर्स्ट फेज मतलब साल दो साल में बन के रेडी हो जाएगा।
ओके,
जैसे ही वो पांच फेज़ बन के रेडी हो जाएंगे तो किसी भी इंसान को दो दिन लगेगा वो पूरा म्यूज़ियम विजिट करने के लिए।
तो बहुत अच्छा टूरिस्ट अट्रैक्शन भी रहेगा, मतलब वहाँ पे आके लोग स्टे कर सकते हैं, घूम सकते हैं, ये सारी चीज़ें।
हाँ, जैसे स्टैचू ऑफ यूनिटी आज एक बहुत बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है। सो मैं एग्जैक्ट फिगर्स की मैं बात करूँ तो उससे डेढ़ गुना ज़्यादा पैसा लग रहा है इस म्यूज़ियम में।
अच्छा।
सो जो अट्रैक्शन स्टैचू ऑफ यूनिटी ने अट्रैक्ट किया है, जो टूरिस्ट एक हब बन चुका है, एक स्पॉट बन चुका है वो, तो वैसा हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे भी हो जाएगा, क्योंकि इतने बड़े स्केल पे चीज़ें वहाँ पे हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसका बेनिफिट डायरेक्ट इनडायरेक्ट हर तरीके से बेनिफिट धोलेरा को मिलने वाला है।
Right, very nice. अभी वहाँ पे लोग बसना चालू नहीं हुए, राइट? कब तक लोग आपके हिसाब से फिर भी बसना स्टार्ट करेंगे?
अभी वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं वो वहाँ के जो गांव हैं उसमें रह रहे हैं, या फिर पंद्रह बीस किलोमीटर थोड़ा दूर जाके रहते हैं।
अगले दो तीन साल के अंदर में वहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स अभी कंटिन्यू हैं, जो बन रहे हैं, जो फ्लैट्स बन रहे हैं, वो कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आज वहाँ पे चीज़ें बन के रेडी हो जाएँ तो लोग बस भी जाएंगे वहाँ पे, लेकिन आज वहाँ पे रेडी नहीं है। तो जो बन रहे हैं वो जैसे ही दो साल डेढ़ साल जैसे ही वो बन के रेडी होंगे तब लोग आगे बसना चालू कर देंगे वहाँ पे।
राइट। और फिर भी अगर एक प्रोजेक्शन अगर आपके हिसाब से कितना अगर एक इंसान इन्वेस्ट कर रहा है, फिर भी एक मोटा मोटा है, वैसे तो कुछ फ्यूचर कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, बट फिर भी आपको क्या लगता है कितना अगर एक इंसान इन्वेस्ट कर रहा है तो कितना एक्स रिटर्न वो एक्सपेक्ट कर सकता है आने वाले पाँच साल में मे बी?
देखो, मैं जस्ट एक अपना अनुमान बताऊंगा कि अहमदाबाद का जो सबसे हाईएस्ट रेट है that is somewhere around three lakh rupees per square yard highest.
हाँ, अनुमान ही ऑब्वियसली। Okay.
Average rate हम लोग फिर एक से डेढ़ लाख मान लेते हैं, one lakh one point five lakh per square yard. Dholera में अभी जो रेट्स हैं वो जो एवरेज रेट है वो four thousand rupees per square yard है। अगले पंद्रह बीस साल में धोलेरा डेवलप जब हो चुका होगा, मैंने बताया ना कि ओल्ड सिटी और एक नए सिटी में फ़र्क रहेगा हमेशा, तो वो भी एटलीस्ट ये रेट अचीव करेगा अहमदाबाद का।
राइट.
आज four thousand rupees per square yard है, बीस साल बाद ये आज अहमदाबाद का डेढ़ का एवरेज है, तो तब तीन का एवरेज हो जाएगा या फिर चार का एवरेज हो जाएगा, वो हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कितना होगा, पर इससे ज़्यादा ही होगा कुछ ना कुछ। हम फिर भी दो लाख रुपए पर स्क्वायर यार्ड मान के चलते हैं। यहाँ पे चार हज़ार है और ये भी दो लाख का अचीव करेगा, तो चार हज़ार से दो लाख जाना, आप सोचो कि कितनी बार मल्टीप्लाई होगा जब जाके वो वहाँ पे पहुँचेगा। almost Fifty times multiply होगा, तो मतलब फिफ्टी एक्स रिटर्न हो जाए।
Right, exactly. Fifty x return आप बोल सकते
हाँ, मतलब ये बीस साल की मैं जर्नी बता रहा हूँ। फिर आप इसमें कहीं पे भी पॉइंट रख के देख लो उसको हिसाब से, मतलब ये एक तरीका है काउंट करने का।
बीस साल के। हाँ, राइट, एग्जैक्टली। मतलब एक विजन है आपका, ये इतना ऐसा हो सकता है, प्रोजेक्शंस आप कर रहे हो कि इतना इतना एग्जैक्टली फ्यूचर कोई नहीं देखा, बट फिर भी इतना पोटेंशियल है, आपको लगता है कि इतना पोटेंशियल है, इतना हो सकता है, फिफ्टी एक्स तक हो सकता है अगर।
हाँ, अब वो किस साल पे कितना होगा वो मुझे नहीं पता है। हाँ हाँ, पोटेंशियल इतना है। हाँ हाँ, और ये मैंने मिनिमम चीज़ें काउंट करी हैं कि इतना जाएगा, इससे ज़्यादा भी हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और जो रेट्स कंपैरिजन जो मैं वो बताया, अगर देखा जाए तो फिफ्टी एक्स मतलब हर साल दो दो ढाई ढाई गुना जब होगा तब जाके वो फिफ्टी एक्स पे पहुंचेगा।
राइट राइट।
<laughs>
जो भी आप प्रोजेक्ट कर रहे हो वो थोड़ा बहुत पीछे के रेफरेंस ही कर रहे होंगे, तो ये चीज़ आप नोटिस कर रहे हो कि हाँ ऐसा बढ़ रहा है, रेगुलरली बढ़ते आ रहा है उसका रेट।
अब आप इसको आप देखिए तो अब सौ रुपये से चार हज़ार रुपये तक आ जाए आया है।
सौ से चार चार हज़ार आया।
हाँ, तो जब आप इसमें भी कंपैरिजन कर लो।
राइट, ऑलरेडी मतलब काफ़ी growth आ चुकी है।
<laughs> हम्म।
रियल एस्टेट से रिलेटेड और कुछ बातें हैं जैसे आपको लगता है जो लोगों को पता होना ज़रूरी है, जो बात मिस हो गई या फिर आपको लोगों को नहीं पता होती जब वो खरीदने जाते हैं तो?
मेरा एक चीज़ मानना है, लोग जब प्रॉपर्टी खरीदते हैं ना, तो जैसे हम लोग हमारी कार खरीदते हैं तो उसका एक इंश्योरेंस करवाते हैं। दस लाख रुपए की कार खरीदी तो शायद बीस पच्चीस हज़ार का इंश्योरेंस होता है, और जैसे जैसे गाड़ी महंगी होती है वो इंश्योरेंस अमाउंट भी बढ़ती रहती है। और जब हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसका तो कोई इंश्योरेंस होता नहीं है। मतलब प्रॉपर्टी के इंश्योरेंस अलग होते हैं, पर जैसे ज़मीन खरीदी ये सब चीज़ें तो उनके इंश्योरेंस नहीं होता है। अब कंस्ट्रक्शन करते हैं, घर बनाते हैं तो उसके इंश्योरेंस होते हैं। पर मेरा ऐसा मानना है कि इंश्योरेंस आपके इन्वेस्टमेंट का आपको कराना ज़रूरी है। वो इंश्योरेंस क्या होता है, एक एडवोकेट को हायर करना, एक एडवोकेट को उसकी फ़ीस पे करना, अच्छे एडवोकेट को दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार जो भी वो चार्ज करते हैं, और जो प्रॉपर्टी बाय करते हैं उससे चेक करवाना कि ये सब कुछ सही है कि नहीं।
प्रॉपर लीगल डॉक्यूमेंटेशन सारी चीज़।
हाँ, लीगल डॉक्यूमेंटेशन। देखो हम लोग तो लीगल सर्विस प्रोवाइड करते हैं, पर वो अपना एक्स्ट्रा पंद्रह, अभी वो इतना पैसा डाल रहा है तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा डाल के एक एक्स्ट्रा श्योरिटी ले ले
हम्म। एग्जैक्टली हम्म।
कि भाई वो चीज़ें सही हैं कि नहीं।
सो कई बार जो ऐसी सिटीज़ होती है, कई बार वो बनती है नहीं बनती है, ऐसा कोई ऐसा रेफरेंस भी है और भी कुछ सिटीज़ ऐसा वहाँ पे बनी हुई है गुजरात में जो जिसका आप रेफरेंस देके बता सकते हो ऐसा कुछ?
गिफ्ट सिटी शायद आपने नाम सुना होगा, गांधीनगर में, गांधीनगर के जस्ट पास में ही सिटी बन रहा है। और धोलेरा के तरीके से, धोलेरा वाले मॉडल पे ही स्मार्ट रोड्स, स्मार्ट तरीके से चीज़ें डेवलप हो रही हैं वहाँ पे। तो पिछले पंद्रह साल के अंदर में जो चीज़ें हुई हैं वहाँ पे, लोग सोचते हैं ये कभी बनेगा ही नहीं, रेडी भी नहीं होगा। और आज इसका जो रेट है वो करीब करीब अहमदाबाद से ज़्यादा है, तो गिफ्ट सिटी का।
गिफ्ट सिटी का।
तो मैं वही बोल रहा था आपको कि जो ओल्ड सिटी जो होती हैं, जब नई सिटी डेवलप हो जाती है तो ओल्ड सिटी के रेट्स को बीट कर देती हैं।
ओके। राइट, और वो चीज़ हुई है पहले ऑलरेडी मैच ओके गिफ्ट सिटी में।
वो चीज़ हो भी गई है। और जो लोग पहले पाँच साल, सात साल, दस साल पहले जो वहाँ पे विजिट करके आए हैं और जिन्होंने वहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, वो आज जाके वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। पर राइट टाइम तो वो था इन्वेस्टमेंट का,
अगेन तो वही इमोशनल डिसीजन लेके अभी गलती अभी गलती।
इमोशनल, क्योंकि अब सब कुछ दिख रहा है वहाँ पे, बिल्डिंगें खड़ी हो गई हैं, सब एकदम हाईटेक चीज़ें वहाँ पे आ गई हैं, तो आके वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आज उनको मना भी करोगे तो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे वो लोग, क्योंकि उनको दिख रहा है अब सब कुछ। तो वहाँ पे growth परसेंटेज थोड़े कम हो जाते हैं। अभी जो आज से पाँच साल पहले उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था तो वो growth परसेंटेज उनका बहुत ज़्यादा होता। तो सेम कॉन्सेप्ट पे धोलेरा भी डेवलप हो रहा है, धोलेरा भी ग्रो होगा आने वाले टाइम पे, उसके रेट्स भी इस तरीके से बढ़ जाएंगे।
हम्म राइट और बट ऐसा भी होता है कई बार ऐसा मैंने मैंने भी सुना है कुछ ऐसी जगह होती है जिनका नाम काफ़ी होता है बट फिर वो उतना हो नहीं पाता। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ मुंबई का, मैं गया भी हूँ लवासा करके एक जगह है, काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ब्यूटीफुल उन्होंने बनाया, बट वो प्रोजेक्ट success नहीं हुआ, वहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम्स हो गई। तो ऐसा कुछ तो नहीं वहाँ पे ऐसा कुछ हो?
तो ये गवर्नमेंट बैक प्रोजेक्ट है, धोलेरा एक गवर्नमेंट बैक प्रोजेक्ट है और ये एक बहुत लंबी प्लानिंग के साथ में है, क्योंकि स्मार्ट सिटीज़ तो बननी ही है, वो तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। इंडिया को ग्रो करना है, इंडिया को एक डेवलप कंट्री बनना है तो उसको तो ग्रो करना ही है। साथ ही साथ इसके अंदर में गवर्नमेंट इन्वॉल्व है, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, तो दोनों की पार्टनरशिप के साथ ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ रहा है। सरकार कहीं की भी हो, ये प्रोजेक्ट सेंटर का है और स्टेट का है, किसी गवर्नमेंट का नहीं है। तो अल्टीमेटली जो गवर्नमेंट इसको बना के रेडी करेगी उसी को ही इसका क्रेडिट मिलने वाला है लास्ट में।
डेवलपमेंट राइट
तो फिर तो मतलब इसका जो ना होने का जो चीज़ है ना, वो तो बहुत पहले ही वो पार कर चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी बहुत हज़ारों करोड़ का इन्वेस्टमेंट हो चुका है, एयरपोर्ट बन रहा है, हाईवे बन रहा है, तो इन्वॉल्व है।
राइट exactly गवर्नमेंट भी हेवीली इन्वॉल्व है और उनका भी एट the end profit हो गई, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो।
हाँ हाँ, अभी जैसे आपको पता ही होगा कि दिल्ली से मुंबई एक एक्सप्रेसवे बन रहा है जिसका काफ़ी सारा हिस्सा ऑपरेशनल है आज की डेट में, और जो रिमेनिंग है वो भी इस साल के एंड तक ऑपरेशनल हो जाएगा।
राइट बन गया हाँ। राइट
तो उस पूरे हाईवे पे आठ छोटे बड़े शहर नए बसाए जा रहे हैं उस हाईवे पे, क्योंकि देखो इतना बड़ा हाईवे, इतना मतलब ऑलमोस्ट 96 लाख करोड़ के आसपास का कुछ इन्वेस्टमेंट उस हाईवे पे हुआ है, मतलब ऑलमोस्ट एक लाख करोड़ के आसपास का उस उस हाईवे पे इन्वेस्टमेंट हुआ है।
अच्छा, उस हाईवे के पास।
उसकी रिकवरी के लिए बीच में जो जो शहर पड़ते हैं वो उसकी रिकवरी में काम आएंगे, टोल वहाँ से कलेक्शन होगा, प्लस उतने शहर उसकी सुविधाएं उठा पाएंगे। पर उसको और यूज़ में लाने के लिए और शहर बसाए जा रहे हैं। अब वो इतना बड़ा हाईवे है, उसको उसका प्रॉपर यूज़ कब आएगा, उसको मैक्सिमम यूज़ कर सकें उसका। तो उसमें से एक शहर जो उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में आता है वो एक धोलेरा है। तो धोलेरा सिर्फ ऐसे ही नहीं बसाया जा रहा कि बस रहा है, कुछ बड़ी प्लानिंग है जो एक दूसरे आपस में प्रोजेक्ट्स आपस में लिंक्ड है।
सो आप ऐसा बोल सकते हो कि Dholera actually one of the best place है इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए।
बिल्कुल, मतलब फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट है और वहाँ पे उसने ना एक माइलस्टोन अचीव कर लिया है। मतलब एक जो होता है ना कि इसके बाद ये प्रोजेक्ट बनना ही है, तो वो चीज़ उसने अचीव कर ली है।
अच्छा राइट काफ़ी सारी चीज़ क्योंकि ऑलरेडी हो चुकी है जिसके जैसे रुक सकता था प्रोजेक्ट, बट आप बोल रहे हो वो सारे ऑलरेडी पार हो चुका है, बस अभी कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं जो होएगी ही होगी।
हो चुकी है, हाँ, पार हो चुके हैं। हाँ, मतलब क्या है, देखो एयरपोर्ट बन रहा है तो ख़त्म होगा, हाईवे बन रहा है तो ख़त्म होगा, फैक्ट्री कुछ लग गई हैं, कुछ लग रही हैं और कुछ लगने वाली हैं, ठीक है।
क्योंकि
और बाईस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया, मतलब गांधीनगर है ना, वो थर्टी फोर स्क्वायर किलोमीटर के आसपास का एरिया है। तो ये उसका सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट Gandhinagar का जितना एरिया बन के रेडी है, वहाँ पे रोड रास्ते वहाँ बन के रेडी है। एक छोटा शहर तो ऑलरेडी बन के रेडी है, सिर्फ वहाँ पे चीज़ें बन रही हैं। जैसे वहाँ पे होटल का टेंडर पास हो गया, वहाँ पे फैक्ट्रीज आ रही हैं, तो जैसे ही वो लग जाएंगी तो फंक्शनल हो जाएगा शहर।
ठीक है, और कुछ ऐसा लगता है आपको लोगों को पता होना ज़रूरी है इस सिटी के बारे में?
सो, मैं काफ़ी सारी चीज़ें बता चुका हूँ और इससे ज़्यादा मीन्स कि बेस्ट यही रहेगा कि वो लोग यहाँ पे आएँ और गिफ्ट सिटी विज़िट करें, धोलेरा विज़िट करें और यहाँ के डेवलपमेंट को देखें। गिफ्ट सिटी की मैं बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि वो देख पाएंगे कि किस तरीके से डेवलपमेंट यहाँ पे हुआ है और कैसा होने जा रहा है धोलेरा के अंदर में। तो वो चीज़ एक कंपेरिजन वाली बात आ जाती है, कंपेयर भी कर सकते हैं उस चीज़ को। सेकंड, आप भी एक बार अपना समय निकाल के हमारे साथ विज़िट कीजिए और कुछ दिन बिताएं गुजरात में।
For sure for sure
<laughs>
राइट राइट, ठीक है, फॉर श्योर फॉर श्योर। अगर आप लोग मतलब एट द एंड यही है कि आप अगर आप इंटरेस्टेड रहोगे तो आप जाके खुद ही देख लीजिए, गुजरात जाइए, घूमिए। मैं भी कभी चांस मिले तो ज़रूर जाके देखूंगा प्रोजेक्ट कैसा चल रहा है, क्या चीज़ है, क्योंकि एट the end सुनी सुनाई बातों से अच्छा है कि आप खुद जाके एक बार देख लो, तो आपको फील आएगा, आपको समझ आएगा क्या रियलिटी है या क्या फेक है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Thank you so much Akshay ji अपना टाइम देने के लिए, यहाँ पे आने के लिए। It was a pleasure to have you. काफ़ी सारी चीज़ें मुझे भी इंटरेस्टिंग मालूम पड़ी है रियल एस्टेट के बारे में, और फॉर श्योर कुछ ना कुछ हम ज़रूर करेंगे। और अगर आप लोगों को देखना है धोलेरा सिटी देखने में इंटरेस्ट है तो आप जाके ज़रूर कांटेक्ट करना, डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे कांटेक्ट का इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है आपको, अक्षय जी खुद ही इसके बारे में डिटेल बता देंगे, जो घुमा देंगे।